ओम श्री बगलामुखी देव्याय नमः। Mantra Sadhna और हर दिन तांत्रिक उपाय से जुड़े रहने के लिए चैनल को आज ही SUBSCRIBE करें और अगर आप चाहते हैं हमारी वीडियो सबसे पहले देखना तो बेल आइकन को दबाना ना भूलें। राधे राधे। साधको, ये ज़रूरी नहीं है कि किसी मंत्र को सिद्ध करके ही वशीकरण किया जाए या कोई प्रयोग करके किसी को अपने वश में किया जाए। कई बार छोटे छोटे से टोटके भी काम कर जाते हैं। नमस्कार साधको, Mantra Sadhna में आपका स्वागत है। साधको, अगर किसी व्यक्ति पर पहले से कुछ हुआ है और आप उस पर अपने आप प्रयोग कर रहे हो तो आपको रिजल्ट मिलने में थोड़ी मुश्किल होगी। और हाँ, अगर आप ऐसे व्यक्ति पर करते हो जिसके ऊपर पहले कोई भी क्रिया नहीं की गई तो आपका काम एक छोटे से वशीकरण टोटके से भी बन जाएगा। आपको कोई भी ऐसा प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी जिसमें जो आप करने में सक्षम ना हो। अब आपको यह कैसे पता चलेगा कि कुछ हुआ है या नहीं, उस व्यक्ति पर कोई क्रिया पहले से कराई गई है या नहीं कराई गई? तो अगर आप चाहो तो मुझे व्हाट्सएप पर उसकी डिटेल भेज देना, मैं निःशुल्क ही आपको बता दूंगा कि उस पर कुछ किया हुआ है पहले या नहीं किया हुआ है। तो चलिए जानते हैं कि कौन से टोने टोटके से आपका काम जल्दी बन जाएगा। पर साधको, हमेशा की तरह शुरू करने से पहले मैं हमेशा बोलूँगा कि कोई भी प्रयोग, मेरा कोई भी मंत्र करने से पहले किसी गुरु की सलाह, गुरु का परामर्श अवश्य लें। आप चाहें तो मुझसे भी संपर्क करके एक बार ही पूछ लें। तो चलिए जानते हैं कि कैसे वो टोने टोटके किए जाएंगे। साधको, जो सबसे पहला टोटका है उसमें आप पुष्प नक्षत्र में किसी धोबी के पैर की धूल को जिस भी सुंदरी के सर पर डालोगे, बशर्ते आप उसके संपर्क में रहने चाहिए, वो आपको जानती हो, जिस भी आप सुंदरी के सर पर वह धूल डालोगे तो वह सदैव के लिए आपके वश में हो जाएगी, आपके बन की ही रहेगी। लेकिन ध्यान रखना, आपको पुष्प नक्षत्र में ही यह प्रयोग करने हैं। आपको कम से कम तीन बार यह प्रयोग करना है उसके साथ। तो जो दूसरा प्रयोग है वो इस प्रकार है। इस प्रयोग में आप उल्लू की हड्डी लेकर, किसी भी अंग की हड्डी लें, उसकी हड्डी लेकर केसर, कस्तूरी और कुमकुम के साथ घिसकर अपने मस्तक पर लगाकर जिस भी स्त्री के सामने जाओगे, यह प्रयोग भी आपको तीन बार करना है। आप जिस भी स्त्री के पास जाओगे वो आपके साथ इतनी सम्मोहित हो जाएगी कि जैसे एक चुंबक चुंबक को खींचता है, उसी तरीके से वो भी आपकी ओर खींची चली आएगी।
तो साधको जो तीसरा टोटका है वो इस प्रकार है। साधको आपको घी के साथ कनेर के फूल, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं यही है कनेर के फूल। आपको घी के साथ कनेर के फूल को मिलाकर स्त्री का नाम लेकर हवन करना है। और ये जो हवन करना है ये अमावस्या के दिन करना है। आप साधारण अग्नि जलाकर उसमें आहुतियां दें। आप मात्र पांच दिनों में ही बोलोगे कि आपका काम बन गया। तो इसके साथ साथ साधको जो अगला छोटा सा टोटका है वो भी इसी प्रकार है, उसमें भी आपको कनेर के फूल ही चाहिए होंगे। तो आप पांच कनेर के फूल लेकर और पांच फूल वाली लौंग लेकर ये दोनों चीज़ें एकत्रित कर कर इस मंत्र का जाप करें। ओम क्लीम कामदेवाय नमः। मंत्र का एक और बार उच्चारण कर देता हूँ, ओम क्लीम कामदेवाय नमः। यह मंत्र आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इस मंत्र का उन सामग्रियों को हाथ में लेकर सात बार जाप कीजिए और जाप के बाद इन, इन फूलों और इन लौंगों को किसी चौराहे पर रखाएं। साधको ध्यान रखें, चौराहे पे रख के आते समय, वापस आते समय आप पीछे मुड़कर बिल्कुल मत देखिएगा, क्योंकि अपशगुन होता है अगर आप पीछे मुड़ के देखते हो या आपको कोई टोकता है। तो आप चुपचाप सीधा अपने घर पर आइए और उसके बाद आप चाहे कहीं भी जाइए। तो साधको ये जो थे ये बहुत ही बेजोड़, अचूक और प्रभावशाली टोने टोटके थे जो सदियों से ही पुराने समय से प्राचीन लोगों में काम में लाए जा रहे हैं। तो साधको आशा करता हूँ आप यह जो प्रयोग अच्छे पूर्ण विश्वास से ही करोगे और अगर कोई भी चीज़ समझने में समस्या आए तो मुझे आप संपर्क कर सकते हैं। मेरा संपर्क सूत्र आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो साधको आज के लिए सिर्फ इतना ही। आने वाले समय में अपनी और अच्छी अच्छी तांत्रिक विद्या मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो साधको वीडियो को लाइक कीजिए और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। राधे राधे।